हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग SSC GD exam 2024-25 के शिफ्ट में पूछे जा सकने वाले most important GK GS miscellaneous व करंट के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, आपके एग्जाम्स में जीके जीएस मिसलेनियस व करंट के जितने भी टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जाने हैं उन सभी टॉपिक्स को कलेक्ट करके ए टू जेड एक एक क्वेश्चन व एक एक फैक्ट चुन चुन के डाला गया है। इसके अलावा आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के प्रश्नों को भी शामिल किया गया है, साथ में एक्स्ट्रा फैक्ट को पूरी तरह से कवर करने का प्रयास किया गया है। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें। क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि SSC GD exam 2024-25 में आप लोग जीके जीएस मिसलेनियस व करंट के टॉपिक से अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। ध्यान रखें दोस्तों, आपके एग्जाम में आपका पूरा जीके यानी कि हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, पूरा आपका मिसलेनियस यानी कि विविध का चैप्टर, पूरा आपका जीएस यानी कि जनरल साइंस और करंट अफेयर्स, इन सभी टॉपिक्स का अच्छा खासा वेटेज है। अधिक से अधिक क्वेश्चंस आपके इन सभी टॉपिक्स से पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे हम लोग करंट के टॉपिक से। सबसे पहले हम लोग करंट को सॉल्व करेंगे, पुनः इसी वीडियोज में अन्य टॉपिक्स को कंप्लीट करेंगे। ध्यान दीजिएगा दोस्तों आप लोग, क्वेश्चन है हमारा इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब किसने जीता? रिसेंटली करंट से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल आपके टेन में है, आपके लेवल में है। क्वेश्चन है हमारा इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब किसने जीता? करेक्ट आंसर होगा क्रिस्टीना पिस्कोवा ने, जो कि चेक गणराज्य से आती हैं। अब चूंकि दोस्तों रिसेंटली करंट से हमारा क्वेश्चन आया हुआ है तो इस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं अधिकांश प्रश्नों को हम लोग यहीं पे कवर करेंगे। यही हमारे प्रिपरेशन की स्ट्रेटजी है दोस्तों कि जिस भी टॉपिक्स को हम लोग उठाएंगे उस टॉपिक्स के अधिकांश प्रश्नों को पूरे एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ वहीं पे कवर करेंगे। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आप लोग सारे क्वेश्चन सिलेक्ट रखे गए हैं। पहला क्वेश्चन हमारा, जून 2024 में लगातार दूसरी बार लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? करेक्ट आंसर होगा ओम बिरला को। आपके हर टॉपिक से दोस्तों यहाँ पे सुपर क्वेश्चंस लगाए गए हैं, आप लोग सभी प्रश्नों को पूरी तरह से रिवाइज जरूर करेंगे। आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन है दोस्तों, जून 2024 में किसे भारतीय सेना के अगले उप प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर होगा एन एस राजा सुब्रमण्यम को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में तेलंगाना स्थापना दिवस यानी कि तेलंगाना फाउंडेशन डे 2024 कब मनाया गया है? करेक्ट आंसर होगा 2 जून को। अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, जून 2024 में किसे तंबाकू नियंत्रण के लिए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? तो पीवी सिंधु को। हर क्वेश्चन को आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर रखेंगे। नेक्स्ट, भारत के लोकसभा चुनाव 2024 में कुल कितने करोड़ लोगों ने मतदान देकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है दोस्तों? तो 64.2 करोड़ लोगों ने। हर क्वेश्चन को आप लोग पूरी तरह से रिवाइज रखेंगे। आगे बढ़िएगा दोस्तों, क्वेश्चन है आपका, वर्ष 2024 में हैदराबाद को पूर्णतः किस राज्य की राजधानी बनाया गया? तो तेलंगाना की। ध्यान रखेंगे आप लोग। नेक्स्ट, जून 2024 में किस देश ने अपनी पहली अंतरिक्ष एजेंसी कासा की स्थापना की है? करेक्ट आंसर होगा दक्षिण कोरिया ने। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग यानी कि एनएचआरसी का नया कार्यवाहक अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर होगा विजय भारती सयानी को। नेक्स्ट, अठारहवीं लोकसभा चुनाव 2024 में किस राजनीतिक पार्टी ने सबसे ज्यादा सीटें जीती हैं? तो भारतीय जनता पार्टी ने। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, विश्व पर्यावरण दिवस यानी कि वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे 2024 कब मनाया गया है? करेक्ट आंसर होगा 5 जून को। अगला क्वेश्चन, किसे दीनदयाल बंदरगाह प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर होगा सुशील कुमार सिंह को। ध्यान रखेंगे आप लोग दोस्तों, ये हमारे करंट के क्वेश्चन है जिनको हम लोग एक साथ कवर कर रहे हैं। आगे दोस्तों इसी वीडियोस में अन्य टॉपिक्स को कंप्लीट करेंगे। देखिएगा क्वेश्चन, जून 2024 में किसने एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति का खिताब दोस्तों फिर से हासिल कर लिया है? करेक्ट आंसर होगा गौतम अडानी ने। नेक्स्ट, हिंदी साहित्य भारती पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? करेक्ट आंसर होगा कृष्ण प्रकाश को। नेक्स्ट, विश्व दुग्ध दिवस यानी कि वर्ल्ड मिल्क डे 2024 कब मनाया गया है? करेक्ट आंसर होगा 1 जून को। अगला क्वेश्चन, वर्ष 2024 में रिलायंस इंडस्ट्रीज द्वारा भारत के पहले मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स पार्क का निर्माण कहाँ शुरू किया जाएगा? तो चेन्नई तमिलनाडु में। एग्जैक्ट लोकेशन चेन्नई, ऐसा भी आप लोग ध्यान रखें दोस्तों, ताकि अगर ऑप्शन में यही आए तो आपके क्वेश्चन मिस ना हो। नेक्स्ट, विश्व तंबाकू निषेध दिवस 2024 कब मनाया गया है? इकतीस मई को। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन है, जून 2024 में किसे राज्यसभा में सदन का नया नेता नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर होगा जेपी नड्डा को। आगे बढ़ेंगे, हम आपको बता देना चाहते हैं दोस्तों, आपके एग्जाम में जो पूरा आपका दोस्तों साइंस यानी कि जीएस, जिसमें आपका फिजिक्स आएगा, केमिस्ट्री आएगा और बायो आएगा। इसके अलावा आपका पूरा जीके का स्पेशल पीडीएफ जिसमें आपका हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और विविध और पूरा आपका दोस्तों current affairs, इन सबको हमारे द्वारा पूरी तरह से दोस्तों कवर कर लिया गया है और ये सारे पीडीएफ अभ्यर्थियों को दिए जा रहे हैं। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अंतर्राष्ट्रीय नाविक दिवस 2024 हाल ही में कब मनाया गया है? करेक्ट आंसर होगा 25 जून को। नेक्स्ट, फ्रेंच ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? करेक्ट आंसर होगा कार्लोस अल्कारेज ने। नेक्स्ट, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस यानी कि वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे 2024 कब मनाया गया है? 7 जून को। नेक्स्ट, जून 2024 में एप्पल को पछाड़कर दुनिया की दूसरी सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी बनी है? तो एनवीडिया है। वह विश्व महासागर दिवस यानी कि वर्ल्ड ओशियंस डे 2024 कब मनाया गया है? करेक्ट आंसर होगा 8 जून को। ये हमारे करंट के क्वेश्चन थे दोस्तों, जिनको हम लोगों ने एक साथ कवर किए। आगे बढ़ेंगे, थोड़ा सा दोस्तों पीडीएफ के बारे में बात होगी, पुनः हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। देखिएगा दोस्तों, एसएससी ऑल एग्जाम्स और रेलवे ऑल एग्जाम्स का ऑल इन वन पीडीएफ हमारे द्वारा पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया गया है। इनमें आपकी बहुत सारी वैकेंसीज लगी हैं, आप जानते हैं दोस्तों। एसएससी में बात करें तो इस समय आपका सीजीएल चल ही रहा है, इसके बाद में आपका एमटीएस है और जीडी भी दोस्तों आपकी आ चुकी है, आप लोग जानते हैं।
उसके बाद में रेलवे में बात की जाए तो आरपीएफ कांस्टेबल एसआई, इसके अलावा LP technician, NTPC group D. दोस्तों इसमें आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के क्वेश्चंस को पूरी तरह से एनालाइज करके, आपके क्वेश्चंस के ट्रेंड को देखकर, क्वेश्चन के वेटेज को देखकर, वहाँ लेवल को देखकर ये सारे पीडीएफ हमारे द्वारा कंप्लीट किए गए हैं। इनमें से किसी भी वैकेंसीज में दोस्तों आप अच्छी फाइट के लिए इस पीडीएफ को परचेज कर सकते हैं। इसमें आपका पूरा जीके यानी हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, पूरा मिसलेनियस दोस्तों स्पेशल पीडीएफ आएगा, पूरा आपका साइंस यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो का भी स्पेशल पीडीएफ आएगा और पूरा आपको करंट का पीडीएफ आएगा। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने दोस्तों, जहां पर आप जुड़कर पीडीएफ ले सकते हैं। केवल हंड्रेड रुपीज इसकी पेड फीस रखी गई है। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोगों के लिए क्वेश्चंस की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने देखेंगे किस टॉपिक से क्वेश्चन रखा गया है हमारा, हरिप्रसाद चौरसिया का संबंध किस वाद्य से? करेक्ट आंसर होगा बांसुरी से। क्वेश्चन किस टॉपिक से लगा है दोस्तों? वादक एवं उनके वाद्य यंत्र। आपका सुपर टॉपिक है दोस्तों, ट्रेंडिंग टॉपिक है, एवरग्रीन टॉपिक है। आप देखेंगे दोस्तों आपके हर शिफ्ट में यहाँ से क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो मोस्ट वन सीट आपके सामने लगा दी गई दोस्तों। इस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं सब कुछ पूरी तरह से कवर कर लिया गया है। अगर इस सीट को आप अच्छे से रिवाइज रखते हैं, इस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं ना क्वेश्चन आपसे मिस होंगे और ना ही दोस्तों एग्जाम में आप लोगों को तुक्का लगाना पड़ेगा। इसी में से दोस्तों ऑलरेडी आपके एग्जाम में क्वेश्चंस बनते रहते हैं और कंटिन्यू रिपीट होते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों इस सुपर टॉपिक्स को हम लोग पूरी तरह से कंप्लीट करना शुरू करते हैं। क्वेश्चन था हमारा, हरिप्रसाद चौरसिया का संबंध किस वाद्य से? करेक्ट आंसर होगा बांसुरी से। अब इस सीट को अपने सामने करते हैं पूरी तरह से। देखिएगा दोस्तों इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारा। पहला पॉइंट दोस्तों, जाकिर हुसैन, अल्लाह रखा खां, गुदई महाराज, सफात खान और लतीफ़ खान, पांच नाम ध्यान रखेंगे, पांचों मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं जो कि तबला वादक हैं। नेक्स्ट पंडित रविशंकर, विलायत खां, निखिल बनर्जी, बंदे हसन और शाहिद परवेज, पांच नाम यहाँ पे भी ध्यान रखेंगे, पांचों मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि सितार वादक हैं। आगे बढ़ेंगे, हरिप्रसाद चौरसिया, पन्नालाल घोष, रोनू मजूमदार और राजेंद्र कुलकर्णी, केवल चार नाम ध्यान रखेंगे, चारों मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं जो कि बांसुरी वादक हैं। नेक्स्ट अमजद अली खां, अलाउद्दीन खां, अली अकबर खां और हाफिज खां, चार नाम ध्यान रखेंगे, चारों मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं जो दोस्तों सरोद वादक हैं। आगे बढ़िएगा, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान और दयाशंकर जगन्नाथ, केवल दो नाम ध्यान रखेंगे, दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कि सहनाई वादक हैं। नेक्स्ट गोविंद स्वामी पिल्लई और एल एस सुब्रमण्यम, केवल दो नाम ध्यान रखेंगे जो कि वायलिन से संबंधित है। आगे बढ़िएगा दोस्तों, केवल एक नाम ध्यान रखेंगे, उस्ताद रहमान खान जो कि पखावत से हैं, एक ही नाम ध्यान रखिएगा। टीबी गोपालकृष्णन जो कि मृदंग से हैं, एक ही नाम ध्यान रखिएगा। नीरू स्वामी पिल्लई जो कि नादस्वरम से हैं, एक ही नाम ध्यान रखिएगा। शिव कुमार शर्मा जो कि संतूर से हैं, एक ही नाम ध्यान रखिएगा। असद अली खान जो कि रुद्रवीणा से हैं, एक ही नाम ध्यान रखिएगा। एस बालचंद्रन जो कि केवल वीणा से हैं और एक ही नाम ध्यान रखिएगा अन्नपूर्णा देवी जो कि सुरबहार से हैं। दोस्तों इस टॉपिक को आपको यहाँ तक पूरी तरह से अपडेट रखने, इसलिए हम अपने वीडियोस में कभी दोस्तों ऑप्शन नहीं लगाते, यानी विकल्प से नहीं पढ़ाते हैं, क्योंकि विकल्प से चीज़ें आपकी कभी कंप्लीट नहीं हो सकती। आपका सितार का तबला में चला जाएगा और बांसुरी का सरोद में चला जाएगा। तो पूरी तरह से दोस्तों आप लोग इसको रिवाइज रखेंगे। बढ़ेंगे हम लोग अगले टॉपिक्स की ओर।
अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने ही देखेंगे किस टॉपिक से। क्वेश्चन है हमारा, दिल्ली सल्तनत का शासनकाल कब से कब तक था? करेक्ट आंसर होगा 1206 से लेकर 1526 ईस्वी तक। दोस्तों मिडवल हिस्ट्री का बहुत बड़ा पार्ट है दिल्ली सल्तनत। बहुत सारे क्वेश्चन, बहुत सारे फैक्ट आपके एग्जाम के लिए यहाँ पे यहाँ से दोस्तों निकलते हैं। मोस्ट वन सीट सब कुछ कवर करके दोस्तों आपके सामने लगा दी गई है। अगर इस सीट को आप अच्छे से रिवाइज रखते हैं दोस्तों तो किसी भी ट्रेंड से कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, क्वेश्चन आपसे मिस नहीं होंगे। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन था हमारा, दिल्ली सल्तनत का शासनकाल कब से कब तक था? करेक्ट आंसर होगा 1206 से लेकर 1526 ईस्वी तक। अब एक एक पॉइंट आप लोग ध्यान देंगे। पहला पॉइंट है, भारत पर पहला सफल मुस्लिम आक्रमण मोहम्मद बिन कासिम ने 712 ईस्वी में किया था। उसने सिंध एवं मुल्तान को जीत लिया था। अगला पॉइंट है, महमूद गजनबी ने 1001 से 1027 ईस्वी के बीच में भारत पर 17 आक्रमण किए। इनमें 1025 ईस्वी में सोमनाथ के शिव मंदिर पर किया गया आक्रमण सबसे प्रसिद्ध था। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, मोहम्मद गौरी को भारत में तुर्क सत्ता का संस्थापक माना था, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। ये बेसिक चीजें हैं दोस्तों। अब यहाँ से आपका दिल्ली सल्तनत स्टार्ट होता है। देखेंगे आप लोग दोस्तों, पहला पॉइंट हमारा, दिल्ली सल्तनत के सिंहासन पर कुल पांच राजवंशों ने शासन किया था। इन राजवंशों का शासनकाल क्रम से इस प्रकार है, ध्यान रखेंगे। मिलाने के लिए कोड के माध्यम से दोस्तों बहुत सारे ट्रेंड से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो दिल्ली सल्तनत पे दोस्तों सबसे पहले गुलाम वंश है जिसका शासनकाल था 1206 से लेकर 1290 तक। उसके बाद में खिलजी वंश है जिसने दोस्तों शासन किया 1290 से 1320 तक। उसके बाद में आपका तुगलक वंश है जिसने शासन किया 1320 से 1414 तक। चौथा आपका दोस्तों इस पर सैयद वंश है जिसने शासन किया 1414 से लेकर 1451 तक। और पांचवा दोस्तों आपका लोधी वंश है जिसने शासन किया 1451 से 1526 तक। पूरी तरह से कंप्लीट रखेंगे। अब इनके बीच में जितने भी दोस्तों आपके एग्जाम्स के लिए क्वेश्चंस निकलते हैं सब कुछ पूरी तरह से कवर है, आप इसको अच्छे से रिवाइज रखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला पॉइंट है, गुलाम वंश के संस्थापक कौन थे? तो कुतुबुद्दीन ऐबक थे। नेक्स्ट, गुलाम वंश के किस शासक को लाख बख्श के नाम से जाना जाता है? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ही है। नेक्स्ट, कुतुब मीनार की नींव किस शासक ने डाली थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। अगला, दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान की मृत्यु चौगान यानी कि पोलो खेलते हुए हुई थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ही है। और कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। कुतुबुद्दीन ऐबक से जुड़े पांच सवाल। आगे बढ़ेंगे। तुर्कानी चहलगानी दल का गठन किसने किया था? इल्तुतमिश ने। नेक्स्ट, दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने इक्तादारी प्रथा चलवाई थी? तो इल्तुतमिश ने ही। अगला है, कुतुब मीनार के निर्माण कार्य को किसने पूरा करवाया था? तो इल्तुतमिश ने, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा क्या थी? तो फारसी थी। अगला है, किताबुल हिंद की रचना किसने की थी? अलबरूनी ने। अगला है, आगरा नगर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? सिकंदर लोदी के द्वारा। नेक्स्ट, भारत की प्रथम महिला मुस्लिम शासिका कौन थी? रजिया सुल्तान थी। और रजिया सुल्तान ने दोस्तों कब तक कब से कब तक शासन किया था? तो 1236 से लेकर 1240 तक। आगे बढ़ेंगे। लौह एवं रक्त की नीति किसने अपनाई थी? बलबन ने। और दीवान अर्ज की स्थापना किसने की थी? बलबन ने। सब कुछ पूरी तरह से दोस्तों आप कंप्लीट रखेंगे। आगे बढ़िएगा। अगला पॉइंट आपका क्या दोस्तों?
बाजार नियंत्रण प्रणाली किसने अपनाई थी? अलाउद्दीन खिलजी ने। नेक्स्ट, तुगलक वंश का संस्थापक कौन था? गयासुद्दीन तुगलक। यात्री इब्न बतूता किस देश का निवासी था? मोरक्को। किताबुल रिहला नामक पुस्तक की रचना किसने की थी? इब्न बतूता ने। अलाई दरवाजा का निर्माण किसने करवाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। और तुगलक नामा की रचना किसने की थी? अमीर खुसरो ने। दिल्ली सल्तनत से दोस्तों टॉपिक से अगर आपको अच्छे स्कोर करने हैं तो आपको यहाँ तक कंप्लीट रखने होंगे। पीडीएफ के लिए दोस्तों ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है जहाँ पे दोस्तों पीडीएफ दिया जाता है। बढ़ेंगे हम लोग अगले टॉपिक्स की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने है, देखेंगे किस टॉपिक से। क्वेश्चन है हमारा, महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ पर दिया था? करेक्ट आंसर होगा सारनाथ ऋषिपत्तनम में। क्वेश्चन कहाँ से आ चुका दोस्तों? बौद्ध धर्म आपका सुपर टॉपिक है, ट्रेंडिंग टॉपिक है, एवरग्रीन टॉपिक है। बहुत सारे फैक्ट, बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से निकलते हैं दोस्तों, जो कि आपके एग्जाम में कंटिन्यू पूछे जाते हैं और डायरेक्टली दोस्तों रिपीट होते रहते हैं। तो दोस्तों मोस्ट वन सीट सब कुछ कलेक्ट करके आपके सामने लगा दी गई है। अगर इस सीट को आप अच्छे से रिवाइज रखते हैं, इस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, किसी भी ट्रेंड से पूछे जाते हैं, क्वेश्चन आपसे मिस होंगे और ना ही क्वेश्चन आपसे गलत होंगे। तो चलिए दोस्तों इस मोस्ट वन टॉपिक्स को हम लोग पूरी तरह से कंप्लीट करना शुरू करते हैं। क्वेश्चन था हमारा, महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ पर दिया था? करेक्ट आंसर होगा सारनाथ ऋषिपत्तनम में। अब एक एक फैक्ट दोस्तों आप लोग कॉन्सेंट्रेट होकर देखेंगे। पहला पॉइंट है, गौतम बुद्ध का जन्म कपिलवस्तु के निकट लुम्बिनी में पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। अगला पॉइंट है, इनके पिता का नाम शुद्धोधन था जो कि शाक्यगण के प्रधान थे और माता का नाम दोस्तों महामाया था जो कि कोलीगण की राजकुमारी थी। अगला पॉइंट, महात्मा बुद्ध की पत्नी का नाम यशोधरा और पुत्र का नाम दोस्तों राहुल था। सब कुछ पूरी तरह से आप प्रिपेयर रहेंगे। आगे बढ़िएगा। अगला पॉइंट क्या है दोस्तों आपका, देखेंगे हम लोग। महात्मा बुद्ध ने उनतीस वर्ष की आयु में गृह त्याग किया, जिसे बौद्ध ग्रंथों में महाभिनिष्क्रमण के नाम से जाना जाता है। एक एक सेंटेंस से बहुत सारे फैक्ट हमारे दोस्तों निकलते हैं, आप सब कुछ पूरी तरह से प्रिपेयर रखेंगे। नेक्स्ट, महा महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति पैंतीस वर्ष की अवस्था में उर्वेला यानी कि निरंजना नदी के किनारे हुई थी। नेक्स्ट, महात्मा बुद्ध ने मल्ल गणराज्य की राजधानी कुशीनारा, जिसे वर्तमान कुशीनगर कहा जाता है, में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में अस्सी वर्ष की अवस्था में शरीर त्याग दिया, जिसे बौद्ध ग्रंथों में महापरिनिर्वाण कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ ऋषिपत्तनम में दिया, जिसे बौद्ध ग्रंथों में धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से जाना जाता है। आगे बढ़ेंगे। बौद्ध धर्म दोस्तों अनीश्वरवादी तथा अनात्मवादी है, ध्यान रखेंगे। बुद्ध, संघ और धम्म ये इसके तीनों रत्न हैं, यानी कि त्रिरत्न है, ध्यान रखेंगे। और बौद्ध ग्रंथों में दोस्तों सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक को सामूहिक रूप से त्रिपिटक के नाम से जाना जाता है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। और त्रिपिटक की भाषा पाली थी। अगला पॉइंट है, महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश पाली भाषा में दिए थे, ये भी आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर रखेंगे। आगे बढ़िएगा। अगला पॉइंट देखेंगे दोस्तों आप लोग, कालांतर में कनिष्क के शासनकाल में बौद्ध धर्म का विभाजन हीनयान तथा महायान दो शाखाओं में हो गया। हीनयान शाखा के अनुयायियों ने गौतम बुद्ध के मूल उपदेशों को स्वीकार किया, जबकि महायान शाखा के अनुयायियों ने बुद्ध की मूर्ति पूजा का प्रचलन शुरू किया।
हंड्रेड परसेंट जो भी टॉपिक्स उठाए जाते हैं वहीं पे प्रिपेयर कर लिए जाते हैं। दोस्तों जहाँ जहाँ से जिस जिस टॉपिक से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस बनने, सब कुछ आपके पीडीएफ में पूरी तरह से मेंशन कर दिया गया है। चलेंगे दोस्तों आगे। अब बौद्ध धर्म की चार महासंगीतियाँ हुई थी, आप लोग देखेंगे तो बौद्ध धर्म की महासंगीतियाँ आपका टॉपिक है। बात करें दोस्तों प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन तो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में राजगृह में अजातशत्रु के शासनकाल में की गई थी। द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन दोस्तों तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में वैशाली में कालाशोक के शासनकाल में की गई थी। तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन दोस्तों दो सौ पचास ईसा पूर्व में पाटलपुत्र में अशोक के शासनकाल में की गई थी। और चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन अट्ठानवे ईसा पूर्व में कुंडल वन में कनिष्क के शासनकाल में की गई थी। सब कुछ पूरी तरह से आप प्रिपेयर रखेंगे। अब चारों दोस्तों जो बौद्ध संगीतियाँ थी वो किनकी अध्यक्षता में हुई थी, ये भी क्वेश्चन बनता है, तो इसको भी आप लोग पूरी तरह से अपडेट कर लीजिए। बात करें दोस्तों प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन तो ये महाकश्यप की अध्यक्षता में हुई थी। द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन सर्वकामी यानी कि सब्बाकामी की अध्यक्षता में हुई थी। तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन दोस्तों मोगलिपुत तिस्स की अध्यक्षता में हुई थी। और चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन दोस्तों वसुमित्र की अध्यक्षता में की गई थी। सब कुछ पूरी तरह से प्रिपेयर रखेंगे। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले टॉपिक्स की ओर। पीडीएफ के बारे में दोस्तों हम आपको सब कुछ बता ही चुके हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे किस टॉपिक से है। क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, खजुराहो मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? तो छतरपुर मध्य प्रदेश में। एग्जैक्ट लोकेशन के साथ डाला गया है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा क्योंकि ऐसे आपके ऑप्शन में दिए जाते हैं। आपका टॉपिक क्या है? भारत के जितने महत्वपूर्ण दोस्तों मंदिर हैं, इमारतें हैं, आपका सुपर टॉपिक से ध्यान रखिएगा दोस्तों, आपके हर शिफ्ट में यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो मोस्ट सीट आपके सामने हंड्रेड परसेंट सब कुछ कवर किया गया है, इसको आप अच्छे से दोस्तों रिवाइज रखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन था हमारा, खजुराहो मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? करेक्ट आंसर होगा छतरपुर मध्य प्रदेश में। अब एक तरफ देखिएगा दोस्तों, इमारतों एवं मंदिरों के नाम दिए गए हैं, दूसरी तरफ संबंधित राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के नाम दिए गए हैं। शुरू करेंगे दोस्तों। सबसे पहले अजंता एवं एलोरा गुफा जो कि औरंगाबाद महाराष्ट्र में है। शांति निकेतन दोस्तों बीरभूम पश्चिम बंगाल में है। एलिफेंटा गुफा दोस्तों मुंबई महाराष्ट्र में है। सांची का स्तूप दोस्तों रायसेन मध्य प्रदेश में। एग्जैक्ट लोकेशन भी ध्यान रखेंगे, ऑप्शन में कभी कभी यही आ जाता है। आगे बढ़िएगा दोस्तों, आपका क्या है? लिंगराज मंदिर जो कि भुवनेश्वर उड़ीसा में है। सूर्य मंदिर जिसे कला पैगोडा भी कहा जाता है, कोणार्क उड़ीसा में है। दक्षिणेश्वर काली मंदिर कोलकाता पश्चिम बंगाल में है। सोमनाथ मंदिर गिर सोमनाथ गुजरात में है। कैलाश मंदिर एलोरा महाराष्ट्र में है। त्र्यंबकेश्वर मंदिर नासिक महाराष्ट्र में है। महाबलेश्वर मंदिर आपका महाराष्ट्र में है। दिलवाड़ा जैन मंदिर माउंट आबू राजस्थान में है। ब्रह्मा मंदिर दोस्तों ये पुष्कर राजस्थान में है। सब कुछ पूरी तरह से आप प्रिपेयर रखेंगे। आगे बढ़िएगा, अगला दोस्तों फैक्ट क्या है? रामेश्वरम मंदिर तमिलनाडु में है। मीनाक्षी मंदिर दोस्तों मदुरई तमिलनाडु में है। बृहदेश्वर मंदिर तंजावुर तमिलनाडु में है। दोस्तों कल की शिफ्ट में ये क्वेश्चन पूछा गया था, बृहदेश्वर मंदिर आपके ऑप्शन में तंजावुर दिया गया था जो सीजीएल हुआ है, यानी दोस्तों एग्जैक्ट लोकेशन भी पूछा था, ध्यान रखिएगा, इसलिए हम सब कुछ मेंशन रखते हैं। नटराज मंदिर दोस्तों चिदम्बरम तमिलनाडु में है। वेंकटेश्वर मंदिर तिरुपति आंध्र प्रदेश में है। जगन्नाथ मंदिर दोस्तों पुरी ओडिशा में है। आगे बढ़िएगा, अगला फैक्ट क्या है दोस्तों आप लोग देखेंगे, वैष्णो देवी मंदिर जो कि जम्मू कश्मीर में है और खजुराहो मंदिर ये छतरपुर मध्य प्रदेश में। इतना यहाँ से आप लोग पूरी तरह से कंप्लीट रखेंगे। अगला टॉपिक आपके सामने है दोस्तों, चलिए क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन क्या हमारा, कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? करेक्ट आंसर होगा नैनीताल उत्तराखंड में। टॉपिक क्या दोस्तों, भारत के जो राष्ट्रीय पार्क हैं, राष्ट्रीय उद्यान है, उन जीव अभ्यारण्य है, डायरेक्टली क्वेश्चन बनते हैं, आप लोग जानते हैं। तो सब कुछ कलेक्ट करके सीट आपके सामने लगा दी गई है, आप दोस्तों इसको अच्छे से रिवाइज रखेंगे। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन था हमारा, कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? करेक्ट आंसर होगा नैनीताल उत्तराखंड में। देखिएगा एक तरफ राष्ट्रीय उद्यान एवं वन्य जीव अभ्यारण्य के नाम दिए गए, दूसरी तरफ संबंधित स्थल, यानी कि दोस्तों इसमें डायरेक्ट डायरेक्ट हम लोगों को लोकेशन बताने होते हैं। शुरू करते हैं दोस्तों, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान तो जोरहाट असम में, एग्जैक्ट लोकेशन इसमें भी डाल दिया गया है। मानस वन्यजीव अभ्यारण्य बारपेटा असम में है। हजारीबाग राष्ट्रीय पार्क दोस्तों हजारीबाग झारखंड में है, ध्यान रखेंगे आप लोग। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्या दोस्तों आपका, बेतला राष्ट्रीय पार्क जो कि पलामू झारखंड में है। गिर राष्ट्रीय उद्यान जूनागढ़ गुजरात में है। बांदीपुर राष्ट्रीय पार्क बांदीपुर कर्नाटक में है। केवलादेव पक्षी विहार भरतपुर राजस्थान में है। सरिस्का वन्यजीव अभ्यारण्य अलवर राजस्थान में है। दचीगाम वन्यजीव अभ्यारण्य बांधवगढ़ मध्य प्रदेश में है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान बालाघाट मध्य प्रदेश में। सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों ये मयूरभंज ओडिशा में है, ध्यान रखेंगे आप लोग। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्या है दोस्तों आपका, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान जो कि लखीमपुर खीरी उत्तर प्रदेश में है। कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान नैनीताल उत्तराखंड में है। पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य इडुक्की केरल में है। दोस्तों शरावती वन्यजीव अभ्यारण्य शिमोगा कर्नाटक में है। नंदा देवी पशु विहार चमोली उत्तराखंड में है। चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य वाराणसी उत्तर प्रदेश में है। रणथंभौर दोस्तों वन्यजीव अभ्यारण्य सवाई माधोपुर राजस्थान में। कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य आपका बिहार में है। हंड्रेड परसेंट जो भी टॉपिक आता है वहीं पे दोस्तों सब कुछ कलेक्ट कर लिया जाता था कि कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में मिस ना हो। आगे देखेंगे सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान सीजी दोस्तों शाही एवं सरगुजा मध्य प्रदेश में है। और दोस्तों पंचमढ़ी वन्य जीव अभ्यारण्य आपका होशंगाबाद मध्य प्रदेश में। यहाँ तक इसको पूरी तरह से आप कलेक्ट रखेंगे। सब्सक्राइब करें आप हमारी स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। आगे बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने देखेंगे किस टॉपिक से क्वेश्चन रखा गया है। आयरलैंड की राजधानी डबलिन किस नदी के तट पर स्थित है? करेक्ट आंसर होगा लीफे नदी के तट पर। क्वेश्चन कहाँ से आ चुका है दोस्तों? विश्व के जो महत्वपूर्ण नगर हैं किस नदी के तट पर स्थित है, आप जानते हैं आपका ट्रेंडिंग टॉपिक है। अब विश्व के नगरों को हम लोग कवर करेंगे दोस्तों, तो यहीं पे हम लोग भारत के जो महत्वपूर्ण नगर हैं किस नदी के तट पर स्थित है वो भी कवर कर लेंगे और राजधानी के साथ सब कुछ मेंशन किया गया है ताकि किसी भी ट्रेंड से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाए, आपसे क्वेश्चन मिस ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। क्वेश्चन था हमारा दोस्तों, आयरलैंड की राजधानी डबलिन किस नदी के तट पर स्थित है? करेक्ट आंसर होगा लीफे नदी के तट पर। अब आपका टॉपिक है नदियों के तट पर बसे विश्व के प्रमुख नगर। देखिएगा सबसे पहले नगरों के नाम है, फिर नदियों के नाम, फिर नगरों के नाम है दोस्तों, फिर नदियों के नाम। चलिए शुरू करते हैं हम लोग। सबसे पहले बात की जाए दोस्तों लंदन जो कि इंग्लैंड की राजधानी है, यहाँ टेम्स नदी के तट पर स्थित है। दोस्तों बर्लिन जो कि जर्मनी की राजधानी है, स्प्री नदी के तट पर स्थित है। बेलग्रेड जो कि सर्बिया की राजधानी डेन्यूब नदी के तट पर स्थित है। और दोस्तों ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना ये कि ये भी दोस्तों डेन्यूब नदी के तट पर स्थित है। आगे बढ़ेंगे, पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन टैगुस नदी के तट पर स्थित है और आयरलैंड की राजधानी दोस्तों डबलिन ये लीफे नदी के तट पर स्थित है। सब कुछ पूरी तरह से आप कलेक्ट रखेंगे। आगे बढ़िएगा, अगला क्या है दोस्तों आपका, जर्मनी का एक शहर है दोस्तों वान, जो कि राइन नदी के तट पर स्थित है। और चेक गणराज्य की राजधानी दोस्तों प्राग, ये बिटावा नदी के तट पर स्थित है। इटली की राजधानी रोम टाइबर नदी के तट पर स्थित है और फ्रांस की राजधानी पेरिस ये सीन नदी के तट पर स्थित है। हंगरी हंगरी की राजधानी दोस्तों जो बुडापेस्ट है डेन्यूब नदी के तट पर स्थित है और स्पेन की राजधानी मेड्रिड दोस्तों ये मैंजनियर नदी के तट पर स्थित है। दोस्तों यूएसए की राजधानी वाशिंगटन जो कि पोटोमैक नदी के तट पर स्थित है और म्यांमार की राजधानी रंगून इरावती नदी के तट पर स्थित है। ऑस्ट्रेलिया का एक शहर है दोस्तों पर्थ जो कि स्वान नदी के तट पर स्थित है और जापान की राजधानी टोक्यो ये अराकावा नदी के तट पर स्थित है। ऑस्ट्रेलिया का एक शहर है दोस्तों सिडनी जो कि डार्लिंग नदी के तट पर स्थित है और यूएसए का एक शहर है दोस्तों न्यूयॉर्क जो कि हडसन नदी के तट पर स्थित है। आगे बढ़िएगा, पाकिस्तान का एक शहर है कराची जो कि सिंधु नदी के तट पर स्थित है और पाकिस्तान का एक शहर है दोस्तों लाहौर जो कि रावी नदी के तट पर स्थित है। चीन का दोस्तों एक शहर है शंघाई जो कि यांगटीसी क्यांग नदी के तट पर स्थित है और इराक की राजधानी दोस्तों बगदाद ये टिग्रिस नदी के तट पर स्थित है। यहाँ से आप लोग इतना कलेक्ट रखेंगे जो आपका टॉपिक है टॉपिक है दोस्तों विश्व के प्रमुख नदियों के तट पर स्थित नगर। अब ये दोस्तों आपका इंडिया के लेवल पे देख लीजिए, यानी भारत के जो महत्वपूर्ण नगर है किस नदी के तट पर स्थित है, यहीं पर इसको भी पूरी तरह से कंप्लीट कर लेते हैं। क्वेश्चन रखा गया है अहमदाबाद किस नदी के तट पर स्थित नगर है, तो साबरमती नदी के तट पर। अब आपका टॉपिक है नदियों के तट पर बसे भारत के प्रमुख शहर। चलिए शुरू करते हैं, एक तरफ नगरों के नाम, फिर नदियों के नाम, फिर नगरों के नाम, फिर नदियों के नाम। शुरू करेंगे दोस्तों। सबसे पहले आगरा जो कि यमुना नदी के तट पर स्थित है। अहमदाबाद दोस्तों साबरमती नदी के तट पर स्थित है। कटक दोस्तों महानदी के तट पर स्थित है। कोलकाता ये हुगली नदी के तट पर स्थित है। हरिद्वार दोस्तों गंगा नदी के तट पर स्थित है। गुवाहाटी आपका ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर स्थित है। सब कुछ पूरी तरह से आपको प्रिपेयर रखनी है। आगे बढ़िएगा दोस्तों, अगला आपका क्या पॉइंट है, नासिक जो कि गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। पणजी दोस्तों ये मांडवी नदी के तट पर स्थित है। उज्जैन क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है और सूरत दोस्तों ये ताप्ती नदी के तट पर स्थित है। सब कुछ पूरी तरह से आपको प्रिपेयर रखनी है। अगला है दोस्तों श्रीनगर जो कि झेलम नदी के तट पर स्थित है। अयोध्या दोस्तों सरयू नदी के तट पर स्थित है। तिरुचिरापल्ली कावेरी नदी के तट पर स्थित है। हैदराबाद दोस्तों मूसी नदी के तट पर स्थित है। जौनपुर दोस्तों गोमती नदी के तट पर स्थित है। संबलपुर दोस्तों ये महानदी के तट पर स्थित है। डिब्रूगढ़ ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर स्थित है। लखनऊ दोस्तों गोमती नदी के तट पर स्थित है। पटना दोस्तों गंगा नदी के तट पर स्थित है और इलाहाबाद जिसे का नाम चेंज करके प्रयागराज रखा गया, ये यमुना दोस्तों गंगा यमुना नदी के संगम पर स्थित है, यानी तट पर स्थित है। पूरी तरह से आप अपडेट रखेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। हालांकि दोस्तों हम इसमें साइंस के एक दो टॉपिक्स लगाना चाहते थे, लेकिन दोस्तों आपका वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, तो अगले वीडियोस में सॉल्व करेंगे हम लोग साइंस के टॉपिक्स को। तो दोस्तों मिलते हैं हम अपने अगले वीडियोस में। Thanks for watching.